इस लेट उस बिगिन विट वेरी बैसिक आज की शुरुआत करते हैं अपन बैसिक की सिखना है सबको बैसिक कि अब अप्था एंड एंटी फाइड कैसे यूज करें आज सब्सक्राइब कल मैं आप लोगों को सिखा दूँगा एंटी फाइड यूज करना कुलुज धो ने लोग उनको थोड़ा सा वघ्री सकता रिपेटेशन नको जुड़ना है जूड़े रही है जिनको और तीक जोंक्राश्टेश करी से इसे समस्ति पास प्रेंड ब्लेंद डेंड में यह एक एक बैसिक कैंडल का मीराव किक्च्छिए वह Mitar है क्या यह है अब यह चार पार्ट्स है यह इसका है मतलब केंडल यह पैसे के लिए क्या होता है कि यह आपका प्राइज उपर नीचे होता है उसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है कि यहां कहीं ओपन हुआ हैंए गडिया इसका यह हाई कितना ओग्या एकसा पंद्रा लो 95 ओगया ऊपन एकलो सब्सक्राइब फ्राइग तो जब भी जूपन ड़ाइब उपन हें केंडल जिस फ्राइज से उपन होता है और उसके ऊपर रहेगा ज्याइए बुलिश केंडल मतलब तैजी होती है में प्राइस उपर जाता है यहां कई हाइड किया फिर लोग किया फिर यहां क्लोज हो गया उपर में इस तरह से वोसका working होता है तो इसमें गया होता है कि चार चार पार्ट्स है हाई लो ओपन एंड क्लोज तो यह ओपन और क्लोज अगर पॉजिटिव है प्राइज उपर गया है यह समझ में आया है कि यह पॉइंट बुलिश केंडल और दूसरा पॉइंट इसमें यह है कि जैसे इसका complete जो है let's say 20 points 95 115 ओके और इसका बॉडिवर है यह तो अब तो अब इसका range को half करेंगे 20 को half करेंगे तो कितना आएगा 10 अब एक point यह है कि if half of the range is equal to if the body यह यह ओपन क्लोस का जो distance है यह half से equal या greater होगा तो मतलब इसको बोलेंगे हम strong candle complete range जो है उसका half करेंगे 10 हुआ अब अगर यह body का size जो है hundred to 110 है अगर यह इसके equal है half से equal है मतलब 10 यह है half और यह इसका size भी 10 है तो मतलब इसको बोलेंगे strong candle क्या बोलेंगे strong strong bullish candle yes strong bullish candle ब्लू शो हो रही है हां एक क्या चाहिए है कि यह मैंने color उसको sky blue दे रखा है और कोई issue नहीं है कि मैंने अपने ड्रॉब करने में मैंने उसको sky blue दिया है कि है वो ग्रीज़न है कि एक बार और बता देता हूं यह candle let's say यहां से लेके यहां तक यह पूरा distance है 20 points का distance है और यह इसका जो body है candle का इसका distance है 10 points तो अब जो यह 20 points को half करेंगे अपन तो 10 हो गया अब यह इसको बोलते है उपर से नीचे तक इसको बोलते है रेंज हाई से लो तक इसको बोलते है रेंज और यह जो है candle open to close इसको बोलने है body of the candle candle का body है यह और यह complete range है अगर body is equal to or greater than half the range तो उसको बोलेंगे strong candle समझ में आया यह मैंने repeat किया उसको वापस strong candle half of the range जो body है candle का जो body should be equal to or greater than half of the range body should be equal to or greater than half of the range तो this becomes a strong candle इसको अपन चार्ट पर देख लेते हैं तो जल्दी समझ में आ जाएगा कि सब रिमूव कर देता हूं मैं आज अपने कोई काम का नहीं है यह सब जीवीपी यूएजडी अपना वैसे भी प्रॉफिट में चल रहा है कोई इस्यू नहीं है क्लोस कर सकते हैं मंडे को यह ट्रेट जिन लोगों ने लिया है यह ट्रॉइंग साइट रिमूव कर लिया अभी एक एंडल है लेट से यह केंडल है कंप्लेट यहां यह 1.27727 इसका यह हाई पॉइंट है 1.26997 यह इसका दो पॉइंट है अभी यहां से लेगे यहां तक जो है इसको बोलेंगे के दो यह सी पॉड़ेंगे पॉड़ी आफ़ दो कैंडल शोग फिरोडीव दो कैंड़ इव दिसीस इक्वाल टू और ग्रेटर दैं हाफ दॉप दे लेज़ था स्टॉंग कैंडल समझ में आया स्ट्रॉंग कैंडल केंडल की चड़ी क्या है सब चड़ी मतलब कि समझ में आई सभी कोई है कि तो यह है बुलिश है यहां ओपन हुआ है और उपर लोग हुआ है तो इसको बोलेंगे बुलिश याने तेजी वाला केंडल है तेजी बता रहा है प्राइस अब गया है सिमिलरली यह केंडल है यहां भी यह लेंज है उपर से लेके नीचे तक और यह यह इसका बॉड़ी है अब इसमें ओपन हुआ लेट से हंड्रेड पे और लोग वा नाइंटी पे तो इसमें मंदी आया है जो अपन हिंदी में बोलते हैं तेजी मंदी यह प्राइस ड्रॉप हुआ है है तो इसको बोलेंगे बेरिश केंडल अब क्लियर यहां तक यह दो टाइप हमको कुछ नहीं देखना खाली चाहर टाइप के केंडल देखेंगे और चाहर पैटर्स बताओंगा मैं आज का दिन पूरा हो जाएगा वह समझाने में क्योंकि यह एकदम बेसिक है और यह जब तक बेसिक सब का ख्लियर नहीं होता है तब तक आगे हम जाई नहीं सकते हैं कि किसी को नहीं समझ में आया हो तो अभी भी मैं बताने को तैयार हूं एक बार कि अब के चलिए इसके पहले बादा बुलिश स्ट्रॉंग केंडल यह अभी रेड़ वाला आ जाएगा वह बेरिश स्ट्रॉंग केंडल हैने इसमें इसका जो बाड़ी है और इसकी रेंज के हाफ से जादा है या उससे एक्वल है तो इसलिए उस्ट्रॉंग केंडल केंडल लाएगा और सिंस प्राइज उपर से नीचे आ रहा है ट्रॉप हो रहा है इसलिए उसको बेरिश बोलेंगे इसमें इसमें इतना कोई वह नहीं था कि एक्वांपल से कल्कुलेट करेंगे कि अब यहां से यहां तक कि इसका लिखिया हाइपॉइंट वन पॉइंट टू सेवन फाइफ और शिक्स कि अब वन पॉइंट तो ते वन फाइफ फाइफ और शिक्स अब कि अगे अध्य लोग इसका है वन पॉइंट टू सेवन जिरो फाइफ पो नोग वन पॉइंट तो शेवन जीडो फाइफ पाइफ पो तो दोनों का डिस्टंस कितना हो गया कि इसमें से माइनस करेंगे फाइफ फटी सिक्स में से फिफ्टी फॉर तो पॉर एंडरेंड संदिंग आ गया इस दिस्टंस तो रेंज हो गया पॉर एटी एट पॉर एटी एट ओके अब इसका हाफ करेंगे रेंज का तो हाफ रेंज हो गया है यहां तक समझ में आया सभी को इस दिस क्लिर मुझे कमेंट समझ में नहीं आया है चड़ी क्या मतलब what do you mean by चड़ी अब इसका बॉड़ी का कितना है वन पॉइंट टू सेवन फोर सिक्स टू सेवन पॉर एट री ओपन 1.27483 475 ठीक है 483 475 that is okay और क्लोज 27132 क्लोज 1.27132 अब यह दोनों का डिफरेंस कितना आएगा 483 से 132 मतलब 355 इभाएवब। 235 बबद टा great, how now 355 is greater than 244 355 है इस रह देन तुव फुवटिपोर अवे उसका जो कम्प्लीट रेंज है उसको हाफ करेंगे तो तू कुटी हो रहा है यह बाड़ी का साइज त्री फिफ्टी फाइज त्री फिफिफ्टी फैज रेजें तुव लेफोर निफॉर्ट ही फॉन तो फोरफोर निस इस अ strong candle and price drop hai price drop so bearish candle right इसको बोलेंगे strong bearish candle strong bearish candle समझ में एग्जामपल दे के मैंने मतलब first time मेरी जिन्दिकी में अरे क्या फरक पढ़ रहा है 355-351 से समझ में नहीं आ रहा है नहीं I cannot repeat once again यह तो मतलब हद हो गई है आप लोग समझना नहीं चाहरे हो 351 लिख लो ना सब्सक्राइब करना पढ़ेगा फरक क्या पढ़ रहा है उसमें 351 कर लो तो 351 इंडान सब्सक्राइब लेटर देन 244 देखे मेरा मिस्टेक्स निकालेंगे यह ऐसे तो मुझे मतलब आइवोंट लाइक इट बेसिकली मैं बता रहा हूं 351 हो चाए 355 हो यहां मैं कोई वह मैस कैलकुलेशन की उसमें नहीं बैठाओ आप लोग की रिक्वेस्ट पे मैंने अब पुराने लोगों से पूछ लो जो चार-चार महीने पुराने कभी यह इतना इतने टाइम में तो मैं पुरा आज का चैप्टर खतम कर देता हूं चार पैटर्स के साथ मैं नहीं किया है मैंने पताइए ओल्ड पीपल कि और सब लोग क्रेड़ करके पैसा कमा रहे हैं मैं थ्री फिफ्टी वान थ्री फिफ्टी वाई का गलतिया नहीं निकाल रहे हैं यह कंप्लीट रेंज है उसका 488 पॉइंट था इसका बाड़ी है 351 थीग है 355 की जगे वह मिस्टेक हो गया मेरा टाइपिंग में यह वाटेवर 351 थीफिफ्टी वाने बट थी फिफिफ्टी वन इस अल्सों ग्रेटर दें 244 था इस इस फ्रॉंग बैरिश केंडल सिमिलर्ली जब प्राइज ओपन होगा यहां पर लोगा यहां पर एंडिया रेंज इतना है यह हाफ दरेंज बाड़ी इस ग्रेटर देन हाफ दरेंज सो देसिल भी स्ट्रॉंग बुलिश केंडल लिए यह यहां तक दो टाइप के केंडल जोन पढ़ाने है पहले केंडल के आगे जाएंगे तो जोन पढ़ेंगे ना वाइसाब आपके लोग केंडली कंप्लीट करने को तैयार नहीं है अभी तो दो स्ट्रॉंग केंडल बता है अभी दो बेलिश केंडल बताना है फिर उसमें उसका पैटर्स समझाना पड़ेगा अपने को चार पैटर्स पैटर्स अगर हम देखेंगे इसमें यह इसका लेंज इतना बड़ा है अगर इसका ट्वेंटी पॉइंट्स का लेंज है और पांच शे पॉइंट का अगर इसका बॉड़ी है तो रेंज का हाफ कितना होगे टैन और बाड़ी स्मालर देन हाफ अफ दे रेंज तो दिस इल्बी यह क्या बोलेंगे इस केंडल को बुलिए ओल्ड पीपल बेस केंडल वेरी गूड बेस केंडल बेसिक केंडल को हम अंडर्स्टेंडिंग के लिए पहले हम जैसे उसको स्ट्रॉंग बताया ना मजबूत वैसे इसको पहले बोलते हम वीक वीक केंडल्स डव्ली एक यहन्य कम जोर वाली फिर उसका टेकनिकल नाम है बेस केंडल डिस अपनी अंडर्स्टेंडिंग के लिए रखाय हुए तो इसके अपने अपनी अंडर्स्टेंडिंग के लिए रखावोग था यह बुलिश बेस केंडल राइट रिट् बेलिश केंडल और यह वीक केंडल लिए तो दिस लिए बेलिश बेस केंडल के लिखेंगे हैं बेलिश बेस केंडल कि समझ में चार केंडल टाइप सबसे पहले मुझे यह बताईए बिलिश बेस केंडल बोलेंगे तो बेटर दिले दिले वह वीक दिमाग से हटाके इसको करदो अपने को आगे चलके वो बेस केंडल रशी यह आंदर है नाम जिनको नहीं समझ में आ रहा था उनको भी समझ में आ गया यह चार ताइप के केंडल कि अब लोग को यूज बता रहा हूं विल शेर और विल गो टो अर चार्ट चार्ट दीख रहा है सभी को ट्रेडिंग विएस ओक्रेंग अब अपने को चार पैटन्स याद रखने बस और कुछ नहीं करना अपनी लाइफ एकदम सिंपल हो जाएगी चार पैटन्स हम याद रखेंगे अपना लाइफ सिंपल हो जाएगा आप लोगों ने सुना होगा गूगल में देखा होगा सेकड़ों केंडल पैटन्स हैं कि दो सो तीन सो पांसो तो होंगे होंगे अपने को इतना कुछ नहीं करना है अपने खाली चार पैटन्स याद रखने चार्ट में हमको चार पैटन्स ही ढूनना है अपने को चार्ट में क्या करना है अभी मैंने बताया है कि अभी चार पैटन्स देखना है अभी नहीं लोगों के लिए मैं थोड़ा सा लाइफ विजिट कर देता हूँ देखिए अभी अपने तीन कलर के चार्ट चल रहे हैं अभी दो कलर की हो गए क्या हुआ अब यह यह बेरिश बेस के बेरिश स्ट्रॉंग केंडल है यह बेरिश स्ट्रॉंग केंडल है यह बुलिश स्ट्रॉंग केंडल है यह बुलिश स्ट्रॉंग केंडल है यह है है उन्होंने क्या किया जो वेरिश लिए उनको उन्होंने वह सब एक इन्डिकेटर में काॉंसलिडेट कर दिया उसको नाम देदिया बोरींस जैसे हम इसको उसको प्लिक करते हैं जितने बेस कैंडल से सब्वाब यहां तक समझ में आया है तीन कलर का चार्ट आप लोगों ने देखा नहीं होगा कभी तक तीन केंडल्स का देखा है नए लोग कीजिए देखा है तो यह सब्सक्राइब करेंगे जैसे कि अल्रीड आपके शाथ ही करी गया है घस्त्स उम्हें वंड वॉन वीक वान वीक बैसे जहीं बोल्रा हूं है एक हफ़ते दो हफ़ते में तो सब ट्रेड सीख के मेहुल जी कर रहे हैं मुश्टाग जी कर रहे हैं सोहन वर्मा जी कर रहे हैं बहुत एजी मतलब है नहीं एजी लेकिन इसको एजी बना दिया है बहुत बढ़िया तरीके से करता है तो हमको खाली चार पैटन्स याद रखना है क्या है अभी मैं आपको चार पैटन्स भी बताता हूं देखे यह एक पैटन यहां मिल गया मुझे प्राइज यहां से रैली किया है उपर गया तो यह उपर गया मतलब रैली हो गया राइट य हो गया यह बीच में ब्लू केंटल लागया मतलब बेस हो गया कि प्राइज उपर गया कुछ देर यहां पर रुका बेसिंग किया और मतलब कॉंसोलिडेट किया यह साइडवेस चला गया और फिर वापस यहां से उपर चला गया यह एक पैटन है अपना यह इस तरह से पैटन है रैली बेस और लेली अभी जल्दी से सब लोग इसका नाम बता देंगे क्या रहे गाई है और भी यार रैली बेस रैली मैं इसको आपकी आप लोग के लिए एक बार वापस साइड में इसको ड्रॉप कर देता हूं अगे अन्डेस्टाइटिंग के लिए कि अग्यों कि अग्यों कि रैली बेस एंड रैली रैली बेसें रैली बेसें रैली नाम दे देंगे आर बी आर ओके एक पैटन समझ में आ गया चार्ट में हमको क्या ढूंड़ना है आर बी यार ढूंड़ना है रैट सेकेंड पैटन करेंज जाएंद रैली है यह बेस है और ड्रॉप है देखिए रैली वह वाला ही च्छैर करते हैं यांवा बेस यह ले लिया यह लिए यहां तक का बेस आ गया यहां से प्राइस ड्रॉप हो गया रैली बेस एंड रैली बेस एंड ड्रॉप सेकेंड पेटर्न हो गया रैली बेस कि यहां से यह पूरा यह इतना रेंज बेस का ही है कंपिट एंड ड्रॉप नाम रहेगा रवीडी येस एक्सपर्ट स्टूडेंट्स कि आर बी डी रैली बेस्ट्रॉप कि दो पैटर्न हो गया तिसरा पैटर्न भी अपने को यहीं मिल रहा है कि ड्रॉप है बेस है और ले लिए तो एक में मुझे सब पैटर्न मिल जाएंगे लगते एक और में अभी कभी तो ढूनने पड़ते हैं यही वाला ड्रॉप कंसेडर किया है रॉप बेस एंड यह ग्रीन केंडल है रैली वाला ग्कсем्सक परहे ही पाला कि धमखने ऴगा कुने एक limitations केम यही प्रॉप मिल अटीड करेगी बेस एक मेंहिंग ह। कि ड्रॉप बेस एंड ड्रैली यह अपना थर्ड पैटर्न होगे इसको मैं आप लोग लिए ड्रॉप कर देता हूं कि ड्रॉप कि बेस कि एंड रैली यह एक पैटर्न होगे नाम रहेगा कि अगया होगा बहुत लोगा ने टाइप कर दिया होगा यस डी वी आड कि टी वी आर कि ओके पैटर्न डी वी आर होगे है अब क्या बचा ओल्ड पीपल यस बकेट यह बहुत इजी पैटर्न्स है चेहर है उल्टा रखा हुआ ग्लास है सीधा रखा हुआ ग्लास बोल लो बकेट बोल लो बहुत इजी है आपको ट्रैक करने को बहुत इजी ली मिल जाएंगे और फोर्थ पैटर्न अपने को कहा मिलेगा यहां है क्या दिख रहा है पुराने लोग बताइए जिनको मालूम है यह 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 है ना यह रहा ड्रॉप बेस एंड ड्रॉप वोड़ों दूर लाए गया हओ बत मिल गया इसी पेट लोगल केंडल बेस ओ गया एंड अपस टॉप ओ गया यह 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 इस आंपकी लेसे तक क्लेक्षते ड्रॉप देशसे okay okay so i'll draw it for you drop base and drop right leveling name will be dbd my name dbd drop base drop देखिए यह page का screenshot ले लीजिए चार पैटन्स है यहाँ पर drop base drop है drop base rally है rally base rally है और rally base drop है बस यह चार पैटन्स ही हमको चार्ट में ढूंड़ने हैं और पूर पैटन्स जैसे यह राली बेस रेली हो गया यहां रेली है बेसे रेली है है ररीट इस तरह से हमको चार पैटन सी ढूड़ने है पूरे चार्ट में और कुछ नहीं करना अपना लाइफ सेट है बस इतना समझ में आ गया तो कि समझ में आया यहां तक किसी कोई डाउट कुछ है कोई क्वेली है बताइए कोई हाँ बताइए क्लियर है सब्सक्राइब लुटाउट वेली वेली कुछ है जिस किसी को डाउट हो एक बार हैंड्रेस कर दो कि मुझे पता चल जाएगा इतने लोगों को डाउट है और और किसी को डाउट नहीं है कि अएक सेवन पीपल है डाउट यह दिने ची आप मुझे बोल रहे हो या लोगों को बोल रहा है है मैं एक दिन में मैं सिखा रहा हूँ केंडल के ऊपर नीचे चड़ी तो लोगों को भी मतलब यह तो अपन एभी सिख रहा है एक नहीं रहे सक्तेट्टर बनेंगे अभी दो प्याम है मैं सुपरकांता जी का एक डाउट जो काफी टाइम से मतलब पूछ रहेते हैं मुझे भी अभी समझ में आए क्या पूछना चाह रहे हैं तो मैं क्लियर कर देता हूं अब लुक्त के ऊपर नीचे छडी क्या होती यह चड़ी इसी माथ यह पंट की यह पॉइंट्स की है यह होता कुछ नहीं है यह जैसे यहां से नीचे गया यहां से फिर बाइंग होना चलो हुआ बाइंग हो गया प्राइज उपर जाते गया जाते गया यहां तक चला गया अब यहां पर प्राइजीलad आप सद्सेट्ट यह खिर द्लक मौहत्य और यह इसे चार गंट का कैंड़ं फिर नेक्स केंडल क्रियेट चन को मोगा उसमें प्राईज इधालो को यहां थे बाइन है दो यह किया है यह लोग कि वै Elia इसमें चार आया तो यहां तक आ गया आ यहां तक हनीश फ्रॉप के आदा प्रॉप और पॉटीष और वह वापस आता है यह उसका मतलब है समझ में यह चड़ी का मतलब तुब्रकांता जी क्या बढ़िया सासंत्रीब जी कुछ बढ़िया था कि मेरे पीछे कि यह बढ़िया लेकर सी नहीं तो टाइम लगे गई विलकुल लगेगा लुट अ इस लोगेश यह हाइए हुआ है है और लुट होता है कई बार विक नहीं भी होता है देखिए आप कोई केंडल बता दाओं मैं आपको जिसमें वीक नहीं भी होगा बस वो केंडल टू केंडल ही होगा यह बहूत छोटा वीक होगा में देखें यहां पर वीक नहीं है नीचे अ इसको जो चड़ी जो पूछ रहे हैं इसको मतलब बीक भी बोलते डव्याइश के डव्याइश के विख और उसका दूसरा और नाम है ठेल पूछ यह शेडो चाया यह भोलते्ख ऐसेडूब्स बोलतें यहांपर टाइल नहीं है इसका मतलब क्या है प्रिज्च यहां ओपन हुआ है यहां तक गया है उपर और यहां वापस सेलिंग प्रेश्च्ण हाके प्राइज यहां पर लोस हो गया यह जैट बना हुआ सब्सक्राइब नहीं है तो इसका लो और ओपन से में लो पे ही ओपन हुआ और फिर यह हाई बनाया इसमें इस तरह से आप लोगो को केंडल का मूवमेंट देखना पड़ेगा किने जी को भी होने में काइम लगा था कि एसा क्यूं मतलब कि ऐसा क्यूं एने क्या कैसा क्या है कि यह तो क्या है रेटमी नाइन जो यह आप जब एक बार ट्रेडिंग क्लासेश चालू हो जाएंगे ना तो आपको पुरा समझ में आ जाए गए तेली मतलब उतना कि अधेल और उपनिंग सेम क्यों मतलब अरे उसके नीचे प्राइज नीचे गया इनी होगा ना यहां ओपन हुआ यही से उपर चला गया प्राइज यह नीचे आया यह नहीं होगा कोई जबरदस्ती थोड़ी है यह यहां पर भी है यहां बिलकुल हलका सा नीचे आया और वापस उपर चला गया वह ऐसा क्यों मतलब उसका कोई वह नहीं है अब यहां पर यह लोग ऑपन ऑल्मोस से में प्राइज लोग असर आपन हुआ के यहां तक उपर चला गया प्राइज करके जारा सा नीचे आके क्लोज हो गया तो केंडल का टाइम कंप्लीट हो गया फिर न्यू केंडल पॉर्म हो गया कि इस तरह से वह उसमें ऐसा क्यों का रिजन नहीं है कुछ भी ने ने अब आप आपकी इच्छा हो जो करो मैं कुछ नहीं बोल रहूं किछ कर नीचे कर दो यह मजाक वाली बात नहीं है इस इस पॉल साइकलोजी ऑफ टेंडल फॉर्मेशन आपके सब जो जो साइकलोजी अभी तक है तो सब चेंज हो जाएगे आप लोगे पैसा कमाना है तो अलग तरीके से सोचना पड़ेगा इस नुक्सान तो दुनिया कर लएं जो मीडिया में बैठें बड़े बड़े लोग वो लोग नुक्सान करवा रहे हैं इस लिए तो अलग तरीके से सोचना पड़ेगा अलग तरीके से करना पड़ेगा अश्यारों पैटन्स समझ में आ गई येस नो yes I am continuing it I am just doing my work but I have to ask everyone because this is the foundation of it okay कुछ कुछ से भी रजिस्टर आकर यूट्यूब में ग्यान देते रहते हैं तो ग्यान देने वाले देते रहेंगे अपनी इच्छा अपने को लेना है नहीं लेना वह सब ग्यान कि हां हर सेटरेडे संडे को बेसिक करते हैं ताकि जो लोग नए जो जुड़ते हैं उनको सिखाना जरूगी है इसलिए यह अपन नहीं बोल सकते सबके सब फ्रॉड है वो जो भी है वो उनका काम कर ले है उनका काम है लोगों का नुकसान करवाना तो थोड़ी कोई अपने सगे संबन नहीं आपने दोस्त या कोई है कि अपने को पैसा बनेगा तो उनको खुशी होगी उनको तो अपनी जैब से पैसा निकल वाके जो उनको हायर कर लें उनकी जैब में डलवाना है ना इसका इस तम ज्यादा पैटन्स प्रेडिंग लगे पर कितने पैटन्स तोने गे और ज्यादा कम पैटन्स मिलने से क्या फर्क पड़ता है नहीं समझ में है मुझे आप लोग भी मेरे लिए बहुत अच्छा अच्छा सोचते हैं थैंक्यू वेरी मच्छ लाइफ इजी करना है तो बस यह चार पैटन्स याद रखें और कुछ मत सोचें अपकर सब ट्रेडिंग का काम सही हो जाएगा तो यह स्वेट्रेड नेक्स विक हाँ नया ट्रेंट चलो अभी तो सिखा नहीं पड़ेगा पैटन्स का यूज करके आज एक्छुली पात्साथ मेरेट में मैं कर नहीं पहुंगा हूं पैटन्स का यूज करके सिखाना कल थोड़ा एक घंटे का टाइम रहेगा उसमें हम पूरा कर लेंगे सेवन फॉर्टी एक्शुली क्या होता है यह पहला दीन जो लेता है ना जिसमें चार पैटन्स और चार कैंडल टाइप यह सिखाने में मैं मैं सोचता हूं कि सैटरडे का एक घंटा पूरा उसी में किसी को भी कुछ डाउट हो कुछ करना हो तो इसके लिए है पूरा एक सेशन उसमें रहता है जब एक बार आप लोग यह पैटन्स देख लेंगे समझ लेंगे इसका स्क्रींशॉट लेकर दो-चार बार देखेंगे उसको आप लोग को समझ में आएगा फिर उसका यूज करना भी बहुत इसी हो जाए इन एंगल ट्रेडिंग पेज वह मैंनी पैटन्स तो फैंड पैटन्स आपको कंटिनियूज मिलते ही रहते हैं ना कंटिनियूज बनते ही रहते हैं पैटन्स तेखें रएली बेस रैली यह यह वाला रैली बहुत चोटा है अहोगर्ण रियूज मेणद सब्सक्रण पैटन्स तो बनते ही रहेंगे लियून आप बेस यह है पैटन्स आप लोग के बनते ही रहेंगे उसमें वह कुछ नहीं है लेकिन कौंसा पैटन्स दियूज करना और अच्छा कैसे पैटन यूज करना देखो मार्केट में कोई चीज लेने जाते हो तो ढूंडते और अच्छा ले जाओंगा मैं तो वैसे पैटन सो अपने को अर्टेंडल पे कुछ नगुछ पैटन हो डेकिन अपने जो चार जो बैस करेंगे और कैसे करना कीष्वार मंचे करेंगे इने ऑफ रखना है और मैंश्वास रखना तको एपसोलुटली प्रॉब्लम नहीं रहे गाए यहां इन प्वेस्ट रहेंगे लेकिन कॉन पैटर्न कहां यूज करना है कॉन सा रहता है कि अबन कोई चीज़ लेने जाते तो अच्छा देखके ढून के प्रसम करके लाते ना या ऐसे कोई उठा के लिए तो बस पैटर्स तो बहुत सारे मिलते रहेंगे अपने को अच्छा ढूना है उसको कि जो अपने अब फिट हो अपने कि अपने लायक हो अपने ट्रेडिंग के लायक वैसा पैटर्न लेंगे हर कोई पैटर्न थोड़ी अपने काम का है पता नहीं वाला एक मिल्स क्या बने एंट्री भी लेनी बताएंगे न कि यह सब बताए तो एंट्री भी लेना बताएंगे वोट आर दोस नंबर्स ऑन दो राइट सैड अव ड़स इट लिंक विट ट्रेडिंग इस नंबर्स इस आप दो इस इस प्राइज अच्छले मैं आपको है न एक बेसिक यह आपको करेंसी से रिलेटेड अगर शायद समझ में नहीं आ रहा होगा तो मैं आपको एक बहुत बेसिक तरीके से करके बताता हूँ कर नहीं होगा नहीं होगा नहीं तो दक इस ट्रेड करते हैं फैक क्रफ़ए नियुक व कि मार्गे इंडे priority अधन मार्गेर प्रांस जो है इस इन जिए अन वार्केटs करों यह भी आपको जैसे गोल्ड है उर इन यहां मार्केट मार्ट quindi on पर यहां पर आपर यहां पर इतना नीचे गया था एक सट हजार साथ सो सत्रा यह यह इतना ओपर आया था तो यह जो प्राइजिंग जो है यह जो नंबर जांग का उस टाइम का प्राइज समझ में आया यह यह जो राइट में नंबर्स क्या है वह और दोस नंबर्स यह आस्क में और यहां यहां बाई किया लेट से 63,000 में बाई किया और 63,250 हो गया तो सब्सक्राइब करते हैं अगर आप लोग फिजिकल कोई शेयर्स हो गया है तो यहां प्रॉपिट्ट करते हैं अगर आप लोग फिजिकल कोई सब्सक्राइब करते हैं तो मतलब की चलो वह शेयर का ट्रेडिंग हो गया बट यह सब तो अपन खाली नंबर्स ही ट्रेड कर रहे हैं और कुछ नहीं समझ में आया है अंडर्स्टूट है इसे डिसकुशन होता है तो बहुत सारी चीज़े क्लियर होते जाती है इसलिए सेटरडेश का टॉपिक सेटरडेश का मैं बस इसी लिए रखता हूंगी है केंडल स्टाइप के केंडल चार पैटन्स और कुछ किसी को डिस्कुशन करना हो कुछ पूछना हो बताना हो तो उसके लिए ही रखता हूं कि लिए इस गोल्ड कोई सेलिंग में है क्या किसीने सेल ले रखाए गोल्ड में एक एनिवडी इन सेल गोल्ड के कि कि नो कि जीपी यूएसडी किसी का कंटिनुएशन में है अभी कि कि अच्छा ट्रेड था कि भीपी यह स्टी अभी कोड़ अपना टार्गेट तो आ जाएगा ना तू सिक्स नाइन टू फोर अल्मोस अटार्गेट के पास नहीं है मार्केट ओपन होने के बाद में पैटन मनता है अज है ने वह अपन बता नहीं सकते निक्स पैटन क्या बनेगा और जड़ी निए क्या रगेगा रियली बेयस गुर्डेजी रखेंश क्किवेस यह का बना तो यह रही बेस पर है द्रॉप बेस है ज। तो पैटन आगे क्या बनेगा वह नहीं हम बता सकता है वह कोई नहीं बता सकता आपको वह पता चलने लग गया तो फिर बात ही क्या यार फिल्ट वेली गुड ट्रेल करके लखिए डोंट लेट यॉर प्रॉफिट गो हुआ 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 है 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 मैंने बताया था अभी वापस कल बता दूंगा मैं और कुछ किसी का डाउट कोई क्वेरी हो तो एक मिनिट में बता सकते हैं जिरो पॉइंट जिरो वन में वेरी गुड जिरो पॉइंट जिरो तो महाबारत सतम हो गया अब बोल रहा राम को ने महाबारत में तो राम था ही नहीं कि अचलिये अधियों क्लों सेशन नौं 748 थैंक यू वेरी मच अब जो भी राइगा कल करेंगे क्वेरीजंट नेक्स पाट थैंक यू वेरी मच्छ ने आया होगा सभी को कुछ ना कूर्ट yes tomorrow 8 p.m tomorrow is sunday sunday right 8 p.m hello good night thank you very much um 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 झाल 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 झाल